नमस्कार मैं आनंद शर्मा भारत मौसम इज्ञाविभाद से लेकर आया हूँ आपके लिए मौसम कर पूर्वनमान की जनकारी आए देखते हैं पिछले हथे मौसम कैसा रहा और अगले दो हफ्तों में मौसम कैसे करवट लेने वाला है इस चित्र की माध्यम से हम समझेंगे कि इस सब्सक्राइब कौन-कौन से इंपॉर्टेंट वेदर सिस्टम थे जैसा कि आप देख रहे हैं पूर्वी हिस्सा जो है वो हमाले की तलटे की ओर है वहीं एक सर्कुलेशन आपका बना हुआ है और यहां पर दूसा सर्कुलेशन आ आफ शोर ट्रॉफ यहां मैं बताना चाहूंगा यह कम दवाब का एक विस्तारिस शेत्र है जिसको हम ट्रॉफ कहते हैं इसमें पूरे में जो है आपका प्रेशर काफी कम रहता है ऐसे एक आपके पास देख रहे हैं आपके पास उत्तर दक्षरी ट्रॉफ भी बने हुई है इस शेत्र में और साथ में जो दो बुक्य बातें आपको सामने दिखाई दे रही हैं यहां पर कि बंगाल की खाड़ी से नमी वाली दक्षिनी हवाएं जो है खासकर उत्तर पूर्वी इलाकों के ओर बढ़ रही थी और यहां पर यह जाके जिसे कहते हैं लोग कनवर्ज तो इससे करें अरप सागर यहां पर भी देखने को मिल रहा है कि धौ्शनी आवाएं और पश्च्री हवाएं तो यह नरी लेकर आए हमारे उत्तर भारत पश्च्च्री भारत की तरफ और उसके साथ साथ हमारे पास एक पश्च्च्मी जो वेस्टर लीर ट्राफ है वो भी आपके चित्रों के मातेम सेंगे कि यह हमारा दिखाता है कि हर तीन घंटे की जो हमारे उप्ग्रे से जो चित्र प्राफ्ट होता है उसका हमने अनिवेशन बनाएं इसमें आप देख सकते हैं कि जहां जा आप गने बादल दिखाएं दे रहे हैं खासकर जो उत्तर पूर्वी आप को दशाएं के आपको कुछ जानी शेत्र यहां पर हमारे पास आपको देखने कर दो हैं में अच्छी खासी वर्षा की देखने को बिली खासकर पंजाब हर्याना और दिल्ली NCR के रिजिन में कि आप इस चित्र की बाद्यमसंद देखेंगे कि हमारा जो वर्षा किस तरह से हमारी विस्तृत रही हम बात करें नौ जुलाई से पंदरा जुलाई का इंदि हम पूरे देश भर का नक्षे में देखें तो आप आएंगे कि काफी सारे हमारे शेत्र हैं खासकर जो राजस्ता समाने से कंग रही और पंदरा जुलाई को जो हफ्ता खताम हुआ उसमें जो हमें वर्षा मिली वो करीब-करीब समाने से 1% जाला थी हलाकि इसको हम समाने ही मानते हैं वहीं जो हफ्ता 23 जुलाई को खताम हुआ उसमें जो वर्षा जो हमें मिली वो समाने से करीब-करीब मा आप देखेंगे इसमें 15 जुलाई तर जो हमारे 14 मौसम के उप्खड थे उन्में कहते है वर्षा या समाने से ज्यादा रही वहीं 10 उप्खंड में वर्षा शमाने से कम रही जब आप महाते दूसरे यानि तेष चुलाई को यहफ्ता खता हो थोड़ा सा में चेंजिस आये हैं यानि कि जो बारा उपखट थे जिन में पहले कमी थी अब वो बढ़के 14 हो चुके हैं कि इस चेत्र की माद धन से हैं कि एक जून से लेकर अभी हमारे पास केटे पूरे ब्रूमैं कितनी वर्षा मिली है तो आप देखें के 30 वर्षा समानने से ज्यादा मिली है, सिरफ उत्तर पश्चि भारत को छोड़ दें, जहां कि वर्षा माइनस करीब करीब 16 पर्शिशन समानने से कम रही, और करीब 29 मौसम के उपकर्ण ऐसे रहे, जिन में वर्षा समानने थी, और 7 उपकर्णों में इस समानने से कम रही. अब बात करते हैं, आज के वेदर सिस्टम्स के बारे में, तो आप देखेंगे कि जो आपर मौसम ट्रफ है, खासकर उसका जो पश्च में हिस्सा है, वो आपके हिमाले की तलटी की हो रहा है, वहीं जो पूर्वे हिस्सा है, जो थोड़ा समाने से नीचे है, और एक सर्कुले अब बात करते हैं, अगले एक हफ्ते के वर्षा के पुर्वानुमान की, तो यह हमारा जो GFS मॉटल है, यह बेसिकली एक जो मॉटल होते हैं, वो हमारे जो फिजिक्स और वेतेमेटिकल इक्वेशन के अधार पर हम प्रकृति के और तवरन के वायू मॉटल को समझने की सकते हैं, तो यह जो मॉडल आपको दिखा रहा है, कहां का वर्षा आपको ज्यादा मिलने वाली है, और किन चित्रों में आपको वर्षा कम मिलने वाली है, अब बात करते हैं, हमारे अगले दो हफ्तों की बौसन भी पुर्वानुमान की, तो इस चित्र में आप देखी रह ही है, खास कर उत्तरपूर्वी इलाकों में, और थोड़ी बहुत वर्षा जो है उत्तरपश्चिल भारत के इलाकों में भी मिल सकती है, और मध्य भारत में जो है वर्षा समाने से कम रहने वाली है, और वहीं दक्षिन प्रायदीप की बात करें, तो वहां समाने या समाने स में पडोत्री होगी अब बात करते हैं अगले दो हफ्तों के मौसम के पूर्वानुमान की समरी के बारे में तो पहला जो बुख्य बिंदू उभर के आता है वो है कि अगले एक हफ्ते में बंगाल की खाड़ी में कोई भी कामदबाब का शित्र नहीं बनने वाला है और वहीं पूर्वी हिस्सा जो है समान नहीं मगर अगे जैसे हम बढ़ेगे तो 25-26 के आसपास जो है जो जो मौनसूम ट्रॉफ है उसमें फ्लक्ट्वेशन होगा और उसका जो पूर्वे हिस्सा है हमाले की तलड़ी में चला जाएगा वहीं पस्चि में हिस्सा जो है वह अपनी समा से 39 के बीच में फिर बाढ़ की संभावना बनेगी कोई रहात नहीं मिलने वाली है बाढ़ होगी भूसकलन फिर मिलने वाला है तो इसलिए लोगों को साथानी बरत नहीं होगी और नदी नालों और निचले लोगों से दूर रहना होगा वहीं आप बात करें हमारे केते हैं अब नहीं सा कि हमने पिछले सफ्ता भी पूर्वा नुमान दिया था कि खासकर पूर्वी मध्यप्रदेश और पूर्वी मध्य भारत है वहां वर्षा समाने से कम रहने वाले हैं किसानों के लिए थोड़ी समस्य हो सकती है यहां पर हलांकि आज थोड़ी उस इलाकों में कुछ वर्षा जरूर मिली है वहीं आपके कहते बात करें दूसरे हफ़ते की तो दूसरे हफ़ते में आप यह देखने को मिलेगा आपको कि जो हमारा मध्य भारत है वहां कुछ अच्छे संकेट मिल रहे हैं वर्षा में बड़ोतरी होगी और उसके साथ साथ हबारा कहते है दूसरे हफ़ते में हमारी वर्षा मिलने वाली है खास कर मध्य भारत के लिए और जहां तक सवाल है उत्तर पूरवी लागों का तो वहां पे वर्षा में कमी आएगी और इसके पीछे जो मुक्य कारण रहेगा वो रहेगा बंगाल की खाड़ी में कम दवाप का शेत्र बन कर लेगा और साथ-साथ सक्रिय भी रहेगा तो उसके चल से मध्य भारत के लिए एक अच्छा संकेत है और वहीं हमारे जिब बात करें तो उत्तर पूरवी लाकों में तो उसको भी हम अच्छा मानेंगे कि क्योंकि लगातार जो वर्षा का दौरवा चल रहा था उसमें भी